क्योंकि कोरोना की शुरुआत से हम लगातार इस बात को डिस्कस करते थे कि क्या गर्मी आने पे कोरोना चला जाएगा, ऐसा हुआ नहीं, लगा जैसे किसी मौसम का कोई असर नहीं, लेकिन ठंड के समय में जो नॉर्मल सिम्टम्स एक इंसान में आते हैं उस वजह से थोड़ा पैनिक का सिचुएशन हो ही जाता है। अब अगर आ, मौसम विभाग की तरफ से भी कहा गया है कि ठंड का ये महीना बहुत भीषण होगा और थोड़ा और चलेगा, तो इसमें हम समझें कि इसका कोई डिजीज से, कोई कोरोना से, डिस्पाइट ये कि वैक्सीनेशन शुरू होने वाला है, उससे कोई सीधा रिश्ता बनेगा?
ऐसी बात है कि ये भी देखा जा रहा है। पहले तो मैं लोगों को शायद समझ नहीं आ रहा कि ये म्यूटेशन क्या है। सो म्यूटेशन ये होता है कि एक वायरस अगर सर्वाइव करना चाहता है वो अपने आप को चेंज कर लेता है, उसके आरएनए सीक्वेंसिंग होती है और अगर उस सीक्वेंसिंग को चेंज कर दे तो कई बार वो ज़्यादा विरुलेंट हो सकता है। ये सोचिए कि उसने अपना सर्वाइवल एक एडवांटेज ले लिया, क्योंकि अब एंटीबॉडीज आ गई हैं, लोगों के अंदर एंटीबॉडीज हैं, लोगों ने एंटीबॉडीज ली हैं ट्रीटमेंट के लिए। जब भी देखा गया है कि हम वायरस पे वार करते हैं तो वायरस कॉमनली अपने सीक्वेंसिंग अपने को शेप को चेंज करता है, आरएनए सीक्वेंस को। कई वायरसेस चेंज करते हुए एक्सटेंट भी हो जाते हैं, बट कई बार वायरसेस ज़्यादा इफेक्टिव, ज़्यादा मल्टीप्लाई करते हैं और ज़्यादा डेंजरस हो जाते हैं। एक बात मैं कहना चाहूँगा, मैं ये नहीं कहना चाहता कि हमें घबराने की ज़रूरत नहीं है। चाहे आपको ये हमें सबको समझना है कि अगर वायरस ज़्यादा विरुलेंट है और ज़्यादा लोगों को इन्फेक्ट कर सकता है तो चाहे ये ज़्यादा लोगों को ना मारे, चाहे इसकी विरुलेंसी और, और डेंजरस ना भी हो, बट अगर ज़्यादा लोग इफेक्ट होंगे तो ज़्यादा लोग सीरियस भी होंगे और ज़्यादा लोगों की डेथ भी हो सकती है। तो प्रिकॉशंस और इसका बार बार देखना, ध्यान रखना, ख्याल रखना, और ये भी वायरस और आगे जाके चेंज ना हो, एक बहुत बड़ी इंपॉर्टेंट बात है। सतर्क रहना तो हमारे गवर्नमेंट के लिए और हमारे लिए अब से अनिवार्य हो गया है। जो चीज़ हम सोचते थे कि अब बाहर जाके हम एंजॉय करें, मास्क उतारे, और देखा जा रहा था, चाहे हम कहते हैं कि हिंदुस्तान ने अच्छा पालन किया है, बट आप फिर भी देखिए कि लोग अब लाइफ को एंजॉय करना शुरू करना चाहते हैं, बाहर जाना चाहते हैं, पार्टीज करना चाहते हैं, घूमना चाहते हैं, और ज़्यादातर लोग तो मास्क को गले के चारों तरफ बांध के एक ऑर्नामेंट की तरह घूमते हैं। अब हमेशा सतर्क रहना है, क्योंकि ये जो वायरस आया और विलेंस हुई तो ज़्यादा लोगों को इन्फेक्ट करेगा और मौतें भी ज़्यादा हो सकती है इस वजह से। सेकेंड बात आई, ये भी अनफॉर्चुनेटली देखा जा रहा है कि ये जो आजकल का मौसम है ये वही मौसम है जो इंग्लैंड का मौसम है, जहां पे ये वायरस ने मल्टीप्लाई किया है। तो एक सेकंड कंसर्न भी है कि ये वायरस ऐसे मौसम में ज़्यादा मल्टीप्लाई कर सकता है। आपको पता ही है कि फ्लू भी विंटर्स में ही होता है और फ्लू विंटर्स में ज़्यादा होता है। इसी तरह कोरोना वायरस का ये म्यूटेशन इस मौसम में ज्यादा खतरनाक हो सकता है, ज्यादा लोगों को इन्फेक्ट कर सकता है। हाँ, ये जरूर है कि आजकल लोगों को फ्लू भी होगा और आफ्टर ऑल कोरोना वायरस भी एक फ्लू वायरस है, तो लोग सोचेंगे कि हमें कहीं कोरोना हो नहीं रहा हो, कहीं हमें खांसी जुकाम सर्दी है, तो वो प्रिकॉशंस और अपनी टेस्टिंग कराना, सतर्क रहना, फैमिली का ख्याल रखना, बड़े बूढ़ों का ख्याल रखना अब अनिवार्य है। अभी हम सबको कह रहे हैं कि आप फ्लू वैक्सीन लगवाएं, फ्लू से बचें और सून होपफुली कोरोना वायरस की वैक्सीन आ जाएगी। अब तक ये सोचा जाता है, बट ये श्योर नहीं है कि ये वायरस, तो ये वैक्सीन इस वायरस से प्रिवेंट करेगी। उम्मीद यही है क्योंकि ये आरएनए पे है, ये स्पाइक प्रोटीन की चेंज है, लकीली ये, ये वैक्सीन स्पाइक प्रोटीन्स की ही एंटीबॉडीज प्रोड्यूस कर रही है, तो होपफुली ये वैक्सीन्स भी इस वायरस से बचाएंगी। बट ये कोई नहीं कह सकता है कि एक तीसरा म्यूटेशन और, और खतरनाक म्यूटेशन आ सकता है। प्रिवेंशन, प्रिवेंशन, प्रिवेंशन जो हमारे हाथ में है वही हमारा मकसद होना चाहिए।
हम्म। नहीं, सही बात आप कह रहे हैं कि बहुत सारे लोग मास्क को लेकर उतने सजग नहीं रह जाते, उन्हें लगता है कि चलो अब तो वैक्सीन आ गया, अब हिंदुस्तान में पहली डोज मिलने से पहले ही वाकई गले के आसपास लटका हुआ मास्क मिल जाता है। तो ऐसा लोगों को बिल्कुल नहीं करना है। अगर डॉक्टर्स भी यही बात आपको कह रहे हैं कि दवाई तो आ रही है, अपने रास्ते से आ रही है और आगे भी देखेंगे, लेकिन संक्रमण से बचने का बेस्ट तरीका यही होता है कि आप कम से कम उन बेसिक नियमों का पालन कर लें।